अगर आप मुनक्का के फ़ायदे या फिर किशमिश के फ़ायदे के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। मुनक्का का इस्तेमाल औषधि के साथ साथ धार्मिक कार्यों में भी किया जाता है। पूजा पाठ के बाद इसे प्रसाद के रूप में भी दिया जाता है। मुनक्का दो प्रकार का होता है, लाल मुनक्का और काला मुनक्का। मुनक्का खाने से खून बढ़ता है और वायु दोष भी दूर होता है। इसको खाने से खून की कमी भी दूर हो जाती है। मुनक्का स्किन की कोशिकाओं की रक्षा करता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट फ्री रेडिकल से स्किन की कोशिकाओं को नुकसान होने से बचाता है। मुनक्का में विटामिन ए और ई बहुत भरपूर मात्रा में होता है, जो आपकी आंखों और स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। मुनक्का के नियमित सेवन से हार्ट अटैक की समस्या को दूर रखने में मदद करता है। इसके लिए एक गिलास दूध में आठ से दस मुनक्का उबाल लें। अब इसमें एक चम्मच घी डालकर सुबह शाम पिएं। इससे हृदय रोगों से आराम मिलता है। मुनक्का में बालों को हेल्दी बनाए रखने के लिए बहुत ही ज़रूरी पोषक तत्व होते हैं। मुनक्का में आयरन भी भरपूर मात्रा में होता है। आयरन की कमी के कारण बाल बेजान और झड़ने शुरू हो जाते हैं। मुनक्का में विटामिन सी बड़ी मात्रा में होता है, जो बालों में प्राकृतिक रंग बनाए रखने में मदद करता है। इसके सेवन से पाचन तंत्र में सुधार होता है। किशमिश में मौजूद फाइबर आपको कब्ज नहीं बनने देता है, जिससे आपको पेट से जुड़ी समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है। आठ से दस मुनक्का को सुबह दूध में अच्छे से उबाल कर दूध को पी लें। इसको एक सप्ताह तक सेवन करें, आपको कब्ज की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। हर मेवे की तरह मुनक्का भी वजन बढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है, क्योंकि इसमें ग्लूकोज पाया जाता है जो हमें एनर्जी प्रदान करता है। साथ में वजन बढ़ाने के लिए भी यह बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। मुनक्का खून को बनाने के लिए विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की ज़रूरत को पूरा करता है। इसके अलावा मुनक्का में भरपूर मात्रा में कॉपर पाया जाता है, जो लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में मदद करता है। सोते समय आठ से दस मुनक्का को धोकर पानी में भिगो दें। इसके बाद सुबह उठकर मुनक्का के बीजों को निकालकर अच्छी तरह से चबाकर खाने से शरीर में खून की कमी दूर हो जाता है। कैल्शियम का भरपूर सोर्स होने के कारण मुनक्का हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाता है। इसमें बोरान नामक पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो कैल्शियम सोखने और हड्डियों तक कैल्शियम को पहुंचाने में मदद करता है। इसमें विटामिन ए और बीटा कैरोटीन होता है, जो आंखों को हेल्दी रखता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, जो आंखों को फ्री रेडिकल से लड़ने में मदद करते हैं। मुनक्का को खाने से आंखों की कमजोरी, मांसपेशियों की क्षति, मोतियाबिंद आदि नहीं होती है। अब जान लीजिए मुनक्का खाने के कौन-कौन से नुकसान होते हैं। मुनक्का के अधिक सेवन से शरीर में कैलोरी की मात्रा अधिक हो जाती है और आपका वजन बढ़ने लगता है। मुनक्का के अधिक सेवन से डायबिटीज़, हृदय रोग और फैटी लीवर की समस्या हो सकती है। तो अगर आप कम मात्रा में खाएंगे तो आपको फ़ायदा करेगा, अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में खाएंगे तो ये आपको नुकसान करने लगेगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब।